Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। IBPS PO pre 2023 के लिए सेशन की शुरुआत हो रही है। आज रात 9 बजे से लाइव क्लास भी शुरू हो रहा है, डेली लाइव क्लास। उसमें मैं चैप्टर को कंसेप्ट के साथ डिफरेंट जो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस हैं उनको लेते हुए एक्सप्लेन करूंगा। SBI PO clerk, IBPS PO clerk और SSC CGL और RRB NTPC, मतलब सारे competitive exam का प्रिपरेशन करने वाले रात 9 बजे ज्वाइन करें डेली लाइव Amar Sir लाइव में। लेकिन सुबह में 9 बजे प्री के लिए Memory Based और दोपहर में 3 बजे मेंस के लिए Memory Based, ये श्रृंखला जारी रहेगी। उसी की आज ये अगली कड़ी है IBPS PO के अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चंस। हर वीडियो में मैं एक कोशिश करने जा रहा हूं कि Memory Based question तो हैं, लेकिन उस चैप्टर का एक कंसेप्ट, उसका एक्सप्लेनेशन जरूर हो। तो आज से इसकी भी मैं शुरुआत करता हूं। ये इंडिपेंडेंस डे ऑफर है जबरदस्त, 50 प्लस 20%। सारे ही कोर्सेज पर आप ऐप पर विजिट करेंगे। यूट्यूब के सारे ही वीडियोस, उनके पीडीएफ इस टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप में दिए जा रहे हैं, वहां से डाउनलोड कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। 2022 में आए हुए क्वेश्चंस पर बात कर रहा हूं। ये टेस्ट नहीं है, क्लास है। तो किसी क्वेश्चन में जो कंसेप्ट है, मतलब जिन चीजों का ध्यान रखना है, और अगर उन इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान नहीं रखते तो एरर होगा, हो सकता है, ये भी मैं दिखाऊंगा। और एक इंपॉर्टेंट थॉट पर बात करूंगा इस चैप्टर की कि अप्रोक्सीमेशन स्क्वायर रूट निकालना हो तो कैसे करते हैं, आज इसका एक्सप्लेनेशन भी करूंगा। असल में स्क्वायर रूट सिंप्लीफिकेशन में भी होता है और अप्रॉक्स में भी होता है, लेकिन सिंप्लीफिकेशन का तरीका अलग है और अप्रॉक्स का तरीका अलग है। आज मैं अप्रॉक्स, आसन्न मान, approximate value, approximation, इस पर बात करने जा रहा हूं। क्वेश्चन शुरू करने के पहले पहले कॉन्सेप्ट पर बात कर लूं, ठीक है। तो देखिए, अगर मान लीजिए स्क्वायर रूट निकालना हो, इस थॉट को देखिए, 1 7 6 4 कुछ इसका approximate values निकालना हो, कुछ इसका, मैंने दो एग्जाम्पल लिए, तो इसको क्या करते हैं, ये किन दो स्क्वायर्स के बीच में है जिनका वैल्यूज आप जानते हैं, तो टेंस वाले का जानते हैं आप, 10 square, 20 square, 30 square, 40 square, like that. तो ये 40 स्क्वायर, ये 40 स्क्वायर यानी 1600 से ज्यादा है, और 50 स्क्वायर यानी 2500 से कम है। स्क्वायर रूट निकालने का मतलब क्या है, ये किस नंबर का स्क्वायर है, तो डेफिनेटली हमारा आंसर 40 और 50 के बीच में होगा। अब आप देखिए, अगर हम हंड्रेड्स मान करके बात करें, ये 1.6 हंड्रेड, 1800 बोले तो 7.3 हंड्रेड, 7 बोलिए अप्रॉक्स। कुल मिलाकर के क्या देख रहे हैं, करीब 9, तो 900, 900, और ये क्या है, 10। इक्वली नहीं होता है, यहां पर 1 के लिए जितना वैल्यू होता है, आगे 1 के लिए उससे ज्यादा वैल्यू होता है, उससे आगे ज्यादा वैल्यू होता है, उससे आगे ज्यादा वैल्यू होता है, इक्वली नहीं होता है, लेकिन फिर भी अप्रोक्सीमेशन में हमें मदद करता है। देखिए 10 का मतलब अगर 9 है तो 1 का मतलब 0.9 हुआ ना, 1 का मतलब 0.9 हुआ ना, लेकिन 0.9 एक एवरेज वैल्यू है। यहां पर 0.6 होगा, 0.7 होगा, 0.8 होगा, 0.9 होगा, 1 होगा, 1.1 होगा, 1.2 होगा, ऐसे होगा। मतलब डिफरेंस यानी 49 50 के बीच में 1.34 हो सकता है और 40 41 के बीच में 0.6 हो सकता है। एक रफ अनुमान हो गया। अब हमको क्या दिख रहा है यहां पर, जल्दी बताइए। ये 41 या 42 बोलेंगे, 42 is more nearer. Approximate values, ये वाला approximate values हमेशा दिए हुए संदर्भ में होता है। 41 या 42 दोनों ही आंसर है। इसका ऑप्शन क्या होगा, 35, 48, 54, 42, 71, 39, लाइक दैट। तो आप क्या बोलेंगे? आंसर इज 42 या 41। बहुत आसानी से आप इसको निकाल सकते हैं। एक और 21491 दिखाता हूं। 21491 बड़ा नंबर है, 21491, इसको छोड़ दीजिए। 10, जैसे 10 का स्क्वायर के जगह में 100 स्क्वायर करेंगे तो ये 2 प्लस, और इनको देखिए ये किन दो स्क्वायर के बीच में है, 214, तो 14 का स्क्वायर 196, जल्दी बताइए, और 15 का स्क्वायर 225, जल्दी बताइए, है ना। अगर हम ऐसा कर दें तो ये ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, जल्दी बताइए। हमारा आंसर 140 से 150 के बीच में है, और हम सिर्फ हंड्रेड्स की गौर करें, हंड्रेड्स पर गौर करें, हंड्रेड्स पर, पर गौर करें तो क्या दिख रहा है इसमें? ये 18 का गैप है 100 में और ये 11 का गैप है, मतलब हाफ से ऊपर 146, 147 दोनों ही आंसर है। 147 ज्यादा नजदीक है, पर ऑप्शन में एक ही रहेगा। क्लियर? तो इसका स्क्वायर रूट अप्रॉक्सीमेटली 147, समझ गए? इसके अलावे बहुत सारी चीजें हैं जिनका ध्यान रखना पड़ता है। हर बार जब भी कोई चैप्टर शुरू होगा तो उसके एक कॉन्सेप्ट का एक्सप्लेनेशन जरूर होगा मेमोरी बेस्ड पेपर के एक्सप्लेनेशन के समय। तो चलिए पहले क्वेश्चन पर आते हैं। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें जो जनरल फेनोमेनन है सॉल्व करने का, अगर वैसे किए ना तो गलत हो जाएगा। वो भी दिखाऊंगा कि एक स्टूडेंट कैसे गलती करता है। अक्सर आप कहीं भी बनाया हुआ देखेंगे, बड़ा अच्छा लगता है, 25% ऑफ 250, 75% ऑफ 75, दिस इज 981 मीन्स 9, गलत हो जाएगा। हाँ, अप्रोक्सीमेशन बिना सिंप्लीफिकेशन के कोई मायने नहीं रखता। अगर सिंप्लीफिकेशन पर कमांड है तो अप्रोक्सीमेशन का मजा ही कुछ और है। अभी दिखाता हूं। दिस इज 26% ऑफ 250, 13% ऑफ 565, 76% ऑफ 75। इसको एक्सप्लेन करूंगा, नहीं नहीं निकालने नहीं आता है। 75% ऑफ 75, 1% बाद में ले लेंगे, 0.75 बाद में ले लेंगे। सात अठे छप्पन सौ पच्चीस, याद आ रहा है, याद आ रहा है, याद आ रहा है। दिस इज 57, 57, 57, 57 and plus plus 9 is equal to what? ये रियल में वे है बनाने का।
9 एंड 57, इसको ऐड कीजिए, इसको ऐड कीजिए, इसको ऐड कीजिए, तो ये दोनों मिलकर के क्या बनता है? 66। और अब, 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 अब question mark is equal to 65 plus 66, यानी 131 आंसर। ये रियल में तरीका है बनाने का। दिखाता हूं कैसे किया गया, यहां पर दिखाता हूं। 26% of 250 plus 76% of 75 plus square root of 81। ये तो है, ये तो है, लेकिन, लेकिन, लेकिन इसे हम लिखना चाहते हैं हाफ करके 13% ऑफ 500, दैट मीन्स कि 13 इंटू 5, दैट मीन्स कि 13 इंटू 5, दैट मीन्स कि, दैट मीन्स कि 65। 76% निकाल के क्यों चौपट करें? कर सकते हैं, कर सकते हैं, कर सकते हैं, वैसे नहीं तो ऐसे कर सकते हैं। 76% ऑफ 75 को 19 इंटू 4 लिख करके 4 को यहां ले आइए तो 19% ऑफ 300 लिख सकते हैं, 19 इंटू 3 लिख सकते हैं, 57 लिख सकते हैं, एकदम लिख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो 75 प्लस 1% इसलिए लिखना चाहेंगे कि 75 का स्क्वायर आता है आपको 7 8 जा 5625, आपको ये आता है, आपको ये आता है 5625 एंड 0.75 मीन्स 1%, दैट मीन्स कि 57, या तो ऐसे या तो ऐसे, और तब plus 9 is equal to what? This is the way, way, way. कितना हुआ? Question mark is equal to 65 plus, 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 plus 66 means 131 answer. मैं दिखाता हूं कि ये गलती कैसे होती है। अगर आप 25% लेंगे 250 का, जनरली स्टूडेंट जैसे बनाते हैं, अगर 25% ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा? 62.5। देखिए 62.5, 25 गुना 25 कर देंगे, जनरली स्टूडेंट कर देते हैं, और 75% लेंगे तो 56 हो जाएगा, प्लस 9 होगा इज इक्वल टू व्हाट। और आप सोचिए कि फिर क्या होगा।
देखिए 127.5 गलत होगा कि नहीं बताइए। अगर 127 आप लाते हैं तो डेफिनेटली आप 125 बोलेंगे। इसीलिए इन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए, दिस इज 3 इंटू 5, इसमें ठीक है, minus seven into this is 3 and 512 होता है ना, 8 का क्यूब, तो ये 8। ये एक बेहद आसान क्वेश्चन, 15 minus 8 minus 21 is equal to what? हाँ, याद रहे, याद रहे, ये माइनस में आने वाला है, यानी कि माइनस फोर्टीन आंसर। माइनस में, में भी आंसर होते हैं, माइनस फोर्टीन आंसर। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिए, कभी-कभी मन में ही हो जाता है। 9.99 खत्म, 100, 100 का 20%, 20 का डेढ़ गुना 30, 30 इंटू 600, 18,000 आंसर होगा। दिखाता हूं, 600 इंटू थ्री बाई टू का मतलब क्या होता है जानते हैं? 150% ऑफ ऐसे होता है, और ये twenty percent, 20% of 100 is equal to what? That means 600 into, जैसे भी बोली 20% कितना होता है बताइए, 20, तो थ्री बाई टू ऑफ 20, चलिए रहने दीजिए, ये भी ठीक है, लेकिन जो मैंने कहा वो मन में हो जाएगा। Question mark is equal to 600 into 30, that means कि 18,000 आंसर। बताइए, ठीक है। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए 3 square into 4 square into 5 divided by 36 is equal to what square minus 80। ये तो है, ये तो है, बोलिए 36 किसको बोलते हैं? 9 इंटू फोर को बोलते हैं, ऐसे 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 तो होता है, होता है, एक 4 रहेगा, याद रहे स्क्वायर कटा है, यानी कि question mark square is equal to 20 plus 80, that means कि 100, यानी कि question mark is equal to plus minus square root of 100। ये हमेशा याद रहे, प्लस माइनस 10। हाँ, जो ऑप्शन डिमांड करे नन ऑफ दीज होगा तो नन ऑफ दीज आंसर होगा, लेकिन यहाँ पर 10 आंसर। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्या है। दिस इज 325, ठीक है, minus 12 square minus 75 is equal to what square minus 68। इसको हम ऐसे समझेंगे कि ये 325 है, माइनस 144 है, प्लस 75 है, plus 68 is equal to question mark square, ऐसे बोलेंगे। सबसे पहले हमें दिखता है कि ये दोनों बहुत अच्छा नंबर है, तो इसका सम हम पहले 400 करना पसंद करेंगे और इसको लेस करना है ना, प्लस 68 और माइनस 144, 70 पर खड़े हुए, 70, 70 पर खड़े हुए, खड़े होइएगा तो 74 एंड 2 76 होगा कि नहीं बताइए, ये माइनस 76 होगा कि नहीं। क्वेश्चन मार्क का square is equal to 3 is equal to 400 और माइनस 76 यानी 324। दैट मीन्स कि question mark is equal to plus minus square root of 324 यानी प्लस माइनस 18। नन ऑफ दीज हो तो नन ऑफ दीज आंसर, लेकिन यहाँ पर 18 आंसर जो ऑप्शन है वो बताता है। जल्दी बताइए, बोलिए आज का सेशन कैसा लगा। रोज सुबह 9 बजे प्री के लिए मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस की का वीडियो और दोपहर में 3 बजे मेंस के लिए वीडियो अपलोड होंगे। रात में 9 बजे डेली लाइव क्लास सारे ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम के मैथ्स को शुरू से अंत तक चैप्टर वाइज समझाने के लिए। All the best.